हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम FOREST ECOLOGY से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, टर्सरी कंज्यूमर आर कोल्ड, यानी तृतीयक उपभोक्ता कहलाते हैं। तो ऑप्शन दिए गए हैं आपको carnivorous, omnivorous, herbivorous and all of the above. Carnivorous से हमारा मीन होता है कि जो एनिमल्स को खाते हैं, एंड हर्बीवोरस होते हैं जो प्राइमरी प्रोड्यूसर पे डिपेंड होते हैं, यानी प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं, एंड ओमनीवोरस है इनके द्वारा प्लांट और एनिमल दोनों को ही खा लिया जाता है। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम इनके बारे में डिटेल देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले दिया गया है सोइल जिसमें डीकम्पोजर्स मिलते हैं। फिर है प्राइमरी प्रोड्यूसर, तो इसमें हमारे जो प्लांट्स हैं वो आते हैं। एंड उसके बाद है प्राइमरी कंज्यूमर्स जो कि प्राइमरी प्रोड्यूसर पे डिपेंड करते हैं, इस पे फीड करते हैं, इनको हर्बीवोरस कहते हैं। तो देख सकते हैं आप गिलहरी और ये सब दिए गए हैं यहाँ पे। उसके बाद है सेकेंडरी कंज्यूमर, तो सेकेंडरी कंज्यूमर जो है वो डिपेंड करते हैं इन एनिमल्स पे, तो इसमें कार्निवोरस भी आते हैं और ओमनीवोरस भी आते हैं। तो ओमनीवोरस जो हैं वो प्लांट और एनिमल्स दोनों को खाते हैं। उसके बाद आता है टर्सरी कंज्यूमर, तो टर्सरी कंज्यूमर में जो कार्निवोरस हैं उनको रखा जाता है। तो जो आंसर है हमारा वो होगा कार्निवोरस। यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं टर्सरी कंज्यूमर्स के, big cats, eagles, great white shark. तो ए जो है वो यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is the cleanest source of energy. तो जो न्यूक्लियर पावर है ये क्लीनेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, सी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि which waves carry most energy. तो मोस्ट एनर्जी यहाँ पे पूछा है कौन सी वेव्स की, तो सबसे कम होती है रेडियो वेव्स की। रेडियो वेव्स जो होती हैं उनमें फोटॉन्स होते हैं, लो एनर्जी वाले फोटॉन्स, और उसके बाद होती है फिर माइक्रोवेव वाली जो वेव्स हैं इनकी, और रेडियो के बाद होती है माइक्रोवेव की। उसके बाद फिर आपकी होती है इंफ्रारेड फोटॉन्स की, और उसके बाद होती है आपकी विजुअल अल्ट्रावायलेट जो होती हैं इनकी, और उसके बाद आपकी होती है एक्स रेज की, और फिर होती है गामा रेज की। तो एक्स रेज और गामा रेज यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इन सब में जो है वो यूवी लाइट की सबसे ज़्यादा है, तो ए आंसर हो जाएगा। और अगर यहाँ पे गामा रेज ऑप्शन होता तो जो आंसर आपका वो गामा रेज होता। अगला क्वेश्चन है कि who developed the word hotspots.
तो एक इकोलॉजिस्ट थे ये नॉर्मन मेयर्स, इन्होंने यहाँ पे हॉटस्पॉट जो वर्ड है वो दिया था। और हॉटस्पॉट से यहाँ हमारा मीन है कि बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट से यहाँ मीनिंग है। और किसी बायोजियोग्राफिक रीजन में जहाँ पे जो बायोडाइवर्सिटी है उसको ह्यूमन हैबिटेशन से खतरा होता है, तो ऐसी स्थिति में जो स्पेस है उसको हॉटस्पॉट कहा जाता है और यहाँ पे उसके फिर कंजर्वेशन के लिए काम किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the reason for signing 1987 Montreal protocol was. तो जहाँ भी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपको पूछा जाए तो आपको याद रखना है कि ओजोन जो है उससे रिलेटेड है ये, ओजोन लेयर से। तो यहाँ ऑप्शन में आप देख सकते हैं to stop global trade, trade से रिलेटेड नहीं है। To do away with the use of C F Cs which were found to be responsible for depletion of the ozone layer. तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ओजोन लेयर, ये जो बी है वो आपका आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the countries are the largest source of carbon dioxide emission from fossil fuel burning. तो जो चाइना है ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे सी ओ टू एमिशन करती है और इसके बाद सेकंड है अमेरिका और थर्ड नंबर पे आता है इंडिया और जापान है ये पाँचवें नंबर पे आता है। तो जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनके अकॉर्डिंग पूछा है कि largest source of carbon dioxide emission from fossil fuel burning, तो जापान एंड चाइना जो है वो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। और अगर आपको पूछा जाए कि टॉप टॉप प्रोड्यूसर या फिर टॉप जो कंट्रीज़ हैं यहाँ पे जो कि सी ओ टू एमिट करती हैं, तो उसमें आपको चाइना सबसे पहले आएगी और इंडिया है वो तीसरे नंबर पे है। नेक्स्ट पूछा है कि जो वाटर मॉलिक्यूल है उसका रेजिस्टेंस टाइम क्या होता है ओशियन में। तो जो वाटर मॉलिक्यूल है वो लगभग तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार साल तक रह सकता है यहाँ पे ओशियन में। तो ऑप्शन दिए गए हैं साढ़े तीन साल, पैंतीस year, three point five million years and thirty five यहाँ पे three lakh fifty thousand years. तो यहाँ पे रॉन्ग हो जाएंगे आपके ये दो ऑप्शन तो, और फर्स्ट भी रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ भी आपको रॉन्ग दिया गया है, ये लगभग होता है तीन हज़ार के इक्वल आपको करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन है वो गलत दिया गया है।
तो लगभग तीन हज़ार के इक्वल आपको दिखे तो उसको आपको टिक करना है, और अगर ऑप्शन में ये सब दिखे तो फिर आपको जो बी वाला है वो टिक करना है। अगला क्वेश्चन है कि group of individuals of the same species that share common attributes, तो कॉमन एट्रीब्यूट होने चाहिए किसी स्पीसीज के। तो पूछा है कम्युनिटी, पॉपुलेशन, इकोटाइप या फिर सोसाइटी। तो इसको हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर्स में। इकोटाइप है, इसकी डेफिनेशन है ये। अगला क्वेश्चन है कि which is the cleanest source of energy, तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन दिए गए हैं और ये क्वेश्चन हम पहले भी सॉल्व कर चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप 162 नंबर पे। तो न्यूक्लियर पावर जो है वो क्लीनेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी है। अगला क्वेश्चन है कि the atmospheric layer of ozone normally absorb what proportion of UV radiation from sun. तो जो ओजोन लेयर है, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि ओजोन लेयर है वो स्ट्रेटोस्फेयर में मिलती है और ये लगभग 97 टू 99% तक अब्जॉर्ब कर लेती है यूवी रेज को। तो आपका यहाँ पे मोर देन 99 वाला जो है ये ऑप्शन है वो राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in order to address the problem of ozone depletion the United Nation convened a meeting in 1987 in Canada. In that meeting, all the members nation agreed to reduce down the CFC production and use. What was the name of this agreement? तो हमने इसको यहाँ पे देखा है 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था और जो ओजोन डिप्लीटेशन से रिलेटेड है ये आपको याद रखना है। मोनोट्रियल जो है ये आंसर होगा, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है कि acid rain is caused by, तो एसिड रेन के बारे में हमने देखा था कि इसमें जो है H two S O four and H N O three sulphuric acid and जो नाइट्रिक एसिड है ये बनते हैं। तो इस वजह से जो रेन है वो एसिडिक नेचर की होती है। तो H two S O four बनने के लिए आपको यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड की आवश्यकता होगी और एन ओ टू चाहिए आपको एच एन ओ थ्री के लिए। तो फिर ये रिएक्ट करके वाटर के साथ फिर जो रेन है उसको एसिडिक नेचर का कर देते हैं। तो सी जो है वो आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि what will be the outcome of eutrophication of surface water. तो यूट्रोफिकेशन क्या होता है?
तो जो यूट्रोफिकेशन की जो प्रोसेस होती है, इसमें जो आपके एन पी के हैं प्लांट न्यूट्रिएंट्स, उनमें काफ़ी वृद्धि हो जाती है उनके कंसंट्रेशन में। इस वजह से क्या होता है कि जो बायोमास है उसका ओवर प्रोडक्शन होने लगता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिएंट्स मिलने की वजह से। तो फर्स्ट ऑप्शन है ये आपका राइट हो जाएगा, ओवर प्रोडक्शन ऑफ बायोमास। बाकी सारे इनमें आप देख सकते हैं डिक्रीज, डिक्रीज दिया गया है जो कि रॉन्ग है। तो नाइट्रोजन कंसंट्रेशन भी बढ़ता है यूट्रोफिकेशन में, फॉस्फोरस कंसंट्रेशन भी बढ़ता है, यानी कि ये सब यहाँ पे इंक्रीज होता है। ये तीनों रॉन्ग है, ए राइट है। अगला क्वेश्चन है 174, example of non biodegradable product, animal bone, spine, leaves, wool and nylon. तो नाइलॉन आपको देखते ही आप समझ पा रहे हैं ये एक पॉलीमर है, तो आर्टिफिशियल तरीके से बनाया जाता है, इस वजह से ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the chemical that is use to ripen mangoes. तो मैंगोज़ को पकाने के लिए कौन सा केमिकल यूज़ करते हैं? तो जो सी ए सी टू होता है कैल्शियम कार्बाइड, इसको यूज करते हैं और ये काफ़ी डेंजरस होता है क्योंकि कैंसरस जो सेल्स हैं वो प्रोड्यूस करने की इसमें क्षमता होती है, यानी जो ह्यूमन सेल हैं उनको ये कैंसरस सेल्स में चेंज कर देता है। तो इसकी वजह से कैंसर की जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाती है। बी आंसर है। अल्फ़ा डाइवर्सिटी रिप्रेजेंट्स, तो अल्फ़ा डाइवर्सिटी है ये रिप्रेजेंट करती है स्पीसीज़ की रिचनेस को। ए जो है वो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अल्फ़ा डाइवर्सिटी है वो डाइवर्सिटी होती है किसी पर्टिकुलर एरिया या इकोसिस्टम की। अगला क्वेश्चन है कि combination of primary and secondary treatment reduce the original sewage BOD biological oxygen demand by, तो लगभग 60 से 70% है ये रिड्यूस कर देती है। तो सी जो है वो आंसर हो जाएगा। और बीओडी को हम हमारे पिछले लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं बीओडी जो है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, इसको बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड भी कहते हैं। और ये ऑक्सीजन की वो डिमांड होती है जो कि एरोबिक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म जो हैं उनको जो ऑर्गेनिक मटेरियल प्रेजेंट होता है उसको ब्रेक डाउन करने के लिए जो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उसको ही बीओडी के बीओडी कहते हैं।
यानी कि जितना ज़्यादा जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो यहाँ होगा उतनी ही ज़्यादा बीओडी होगी, यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड भी उतनी ही ज़्यादा होगी। अगला क्वेश्चन है a natural phenomenon that becomes harmful due to pollution. तो global warming, ecological balance, green house effect and desertification. तो नेचुरल फिनोमेनन की पूछा है, तो ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो एक नेचुरल फिनोमेनन है ताकि जो टेम्परेचर है उसको बैलेंस रखा जा सके। तो जो पॉल्यूशन है इसमें राइज होने की वजह से ये जो ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट है ये हार्मफुल हो गया है और इसकी वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग है वो बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पे जो कीवर्ड है वो नेचुरल फिनोमेनन है, तो सी जो है वो आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो ग्लोबल वार्मिंग है ये नेचुरल फिनोमेनन नहीं है, ये यहाँ पे जो ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट में टेम्परेचर राइज होने की वजह से इसी का एक रिजल्ट है। अगला क्वेश्चन है कि अर्थ इमिट्स, तो किस तरीके का रेडिएशन अर्थ के द्वारा इमिट किया जाता है? तो अर्थ के द्वारा लॉन्ग वेव रेडिएशन को एमिट किया जाता है, डी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि one of the best solution to get rid of non biodegradable waste, तो किस तरीके से हम नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट से छुटकारा पा सकते हैं? तो burning, burying, dumping and recycling. तो देखिए बर्निंग से तो काफ़ी केमिकल रिएक्शन होंगे, तो गैसेज होंगी हार्मफुल, तो ये सही वे नहीं है। डंपिंग भी सही वे नहीं है क्योंकि ये नष्ट नहीं होते, और बरिंग भी नहीं। तो फिर जो रिसाइकलिंग है वो यहाँ पे राइट होगा, तो रिसाइकलिंग से हम उसको दोबारा दोबारा यूज में ले सकते हैं, तो डी है वो आपका आंसर है यहाँ। अगला क्वेश्चन है कि एनिमल डंग इज़ वेस्ट, तो एनिमल डंग्स हैं ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं, तो इनसे खाद वगैरह बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि पेट्रोलियम कंसिस्ट मेनली ऑफ, तो ये तो आप सब जानते हैं कि हाइड्रोकार्बन्स होते हैं इसमें। Largest producer of natural gas in the world, तो जो अमेरिका है ये सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है नेचुरल गैस का, और रशिया जो है ये सेकंड नंबर पे आता है। और इंडिया में जो त्रिपुरा है वहाँ पे सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस है वो प्रोड्यूस की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि name one non biodegradable waste which may pollute the earth to dangerous level of toxicity if not handle properly. तो यहाँ पे देखिए D D T, C F C, radioactive substance and P A N, polyacrylonitrile.
तो एक तो यहाँ पे नॉन बायोडिग्रेडेबल पूछा है और इसके साथ ही पूछा है अर्थ को डैमेज किया जाता है इसके द्वारा। तो अर्थ को डैमेज पहुँचाएगा यहाँ पे सबसे ज़्यादा डीडीटी। तो हम प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि डीडीटी अगर वाटर में डीडीटी है, ये अगर वाटर में हो तो फिर वाटर पोल्यूट करता है और इसकी वजह से एयर पोल्यूशन भी होता है। तो और अर्थ है उसको भी ये काफ़ी नुकसान पहुंचाता है। तो ए जो है वो आपका यहाँ पे आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि in a lake polluted with pesticide which will contain the maximum amount of pesticide. तो यहाँ पे पूछा है कि को, जो कौन से यहाँ पे इनमें सबसे ज़्यादा जो पेस्टिसाइड है वो यहाँ पे मिलेगा। तो कंसंट्रेशन वाला लो है वो यहाँ पे लागू होता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम यहाँ पे एक डेफिनेशन देखेंगे, बायोमैग्निफिकेशन के डेफिनेशन। तो बायोमैग्निफिकेशन को bio amplification and biological magnification भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि टॉक्सिन जो होते हैं उनका कंसंट्रेशन बढ़ता जाता है हर एक ट्रॉपिक लेवल पे, such as pesticide in the tissue of tolerant organism at successively higher level in a food chain. यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो प्लांट है इसमें पेस्टिसाइड है, तो इससे जो पेस्टिसाइड है ये यहाँ पे जाएगा और उसके बाद रेट के द्वारा इसको खा लिया जाता है, तो उसके बाद यहाँ पे ईगल में चला जाएगा। तो जो पेस्टिसाइड है उसका कंसंट्रेशन है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे ईगल को मिलेगा। यानी ऑल इंडिविजुअल जो हैं वो पार्ट है फूड चेन के। एज ए रिजल्ट जो toxin stored in the fats and oil of an organism at one trophic level ये फिर पास कर दिया जाता है नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे। तो इसी वजह से जो वाटर बॉडीज़ में जो पेस्टिसाइड और जो फ्लो कर दिए जाते हैं वो वहाँ पे फ़िश वगैरह के द्वारा खा लिए जाते हैं, और जब ह्यूमंस के द्वारा उनको कंज्यूम किया जाता है तो वो ह्यूमंस में फिर ज़्यादा कंसंट्रेशन में आते हैं। तो ये बायोमैग्निफिकेशन का कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मॉल फिश, फिर microscopic animals, big fish and water birds. तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा मिलेंगे वाटर बर्ड्स में। अगला क्वेश्चन है कि सब्सटेंस का नाम पूछा है कि जिसके एक्यूमुलेशन की वजह से जो पेलिकन्स हैं, लेक का नेम दिया गया है मिशिगन लेक में जो पेलिकन्स मिलते हैं उनके जो एग्स होते हैं उन पे थिन लेयर है वो जमा हो गई है। तो डीडीटी जो है उसको कंज्यूम करने की वजह से जो पेलिकन्स के जो एग हैं उन पे लेयर जमा हो गई है, formation of thin cells of their eggs.
तो इस वजह से जो उनकी एग की जो शेल होती है वो थिन यहाँ पे मिलती है। तो डीडीटी है वो यहाँ पे आंसर होगा। और बाकी के जो ऑप्शन है वो वैसे भी एलिमिनेट हो जाएंगे कॉमन सेंस से, सी एफ सी रॉन्ग हो जाएगा एंड ये दोनों हैं, ये यहाँ पे पॉलीमर्स हैं। अगला क्वेश्चन है कि name the process in which a harmful chemical enters the food chain and gets concentrated at each level in the food chain. तो देखिए अभी हम इसको डिस्कस कर रहे थे, यानी इसको बायोमैग्निफिकेशन भी कहते हैं और बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन भी कहते हैं। ए एंड बी दोनों ही आंसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one is non renewable resources. तो नॉन रिन्यूएबल कौन से हैं यहाँ पे देखिए, coal and minerals, plant and coal and water and natural gas and energy and water. तो देखना है कि कौन सा जो पेयर है इनमें से वो जो नॉन रिन्यूएबल है, तो कोल एंड मिनरल्स जो है वो आपका आंसर होगा यहाँ पे, ये नॉन रिन्यूएबल हैं, ए आंसर हो जाएगा। बोथ हैं वो नॉन रिन्यूएबल पूछा है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्जाम्पल ऑफ रिन्यूएबल रिसोर्स, तो soil, water, flora, all the above. तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो वाटर है वो आपका रिन्यूएबल रिसोर्स है एंड सॉइल एंड फ्लोरा ये तीनों ही आपके रिन्यूएबल हैं, तो ऑल द अबव है वो आपका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन में आपको प्लांट दिया था एंड वाटर भी है और एनर्जी वाटर है यहाँ पे, तो वाटर तो रिन्यूएबल होने की वजह से ये ऑप्शन तो कैंसिल हो जाएंगे एंड प्लांट्स की वजह से बी है वो भी कैंसिल हो जाएगा आपका, क्योंकि प्लांट्स को तो हम लगा सकते हैं ना, तो ये रिन्यूएबल हुए। अगला क्वेश्चन है कि stratosphere provides protection to our life. तो स्ट्रेटोस्फेयर है उसमें ओजोन लेयर मिलती है, तो ओजोन लेयर है वो अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करती है, तो ए जो है वो आपका ऑप्शन हो जाएगा राइट। एंड नेक्स्ट है the life supporting gases such as O two, C O two and N two are chiefly concentrated in the. तो ये हमने डिस्कस किया था जब हम लेयर्स को हमने देखा था पिछले लेक्चर में कि जो ट्रोपोस्फेयर होता है आपका उसमें लगभग 75% जो एटमॉस्फेयर है वो मिलता है वहाँ पे, तो जो आपकी गैसेज हैं वो वहीं पे मिलती हैं और इस वजह से जो भी जैसे बारिश होने की जो प्रोसेस है ये सारी प्रोसेस है वो आपकी ट्रोपोस्फेयर में होती है। ये आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि which soil is the best for plant growth, तो पूछा गया आपको।
तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ए, लोमी सॉइल। ये जो सॉइल है ये मिक्सचर होती है सैंड का, क्ले का और स्लिट का। तो बाकी जो हैं वो यहाँ पे रॉन्ग हो जाएंगे। ये आपके लिए बेस्ट यहाँ पे है प्लांट ग्रोथ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि both power and manure are provided by, तो बायोगैस प्लांट्स के द्वारा यहाँ पे प्लांट्स जो हैं उनके द्वारा पावर भी जनरेट की जाती है और फिर यहाँ पे मैन्योर भी यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है। तो बायोगैस प्लांट्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, उसमें बायोगैस भी बनती है और उसके बाद में जो वहाँ पे जो भी कचरा बचता है उससे मैन्योर बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in the atmosphere the layer above the troposphere is, तो ये हमने डिस्कस किया था, ट्रोपोस्फेयर के ऊपर मिलती है स्ट्रेटोस्फेयर, ये आंसर होगा। यहाँ आप देख पा रहे हैं कि अर्थ के जस्ट ऊपर होती है ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद है स्ट्रेटोस्फेयर, फिर है मेसोस्फेयर, फिर है थर्मोस्फेयर, उसके बाद होती है एक्सोस्फेयर। अगला क्वेश्चन है कि is the major raw material for biogas cow dung, plant, earthworms, all the above. So cow dung है, ये आंसर होगा आपका। अगला क्वेश्चन है a biosphere reserve conserves and preserves, तो बायोस्फीयर में क्या होता है, तो बायोस्फीयर की डेफिनेशन देखते हैं पहले। तो बायोस्फीयर रिजर्व जो होते हैं वो प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं जिनमें कि प्लांट और एनिमल जो हैं उनके संरक्षण का कार्य किया जाता है। तो main aim of biosphere reserve is to preserve genetic diversity को प्रिजर्व किया जाता है एंड इसके साथ ही वाइल्ड एनिमल्स को प्रोटेक्ट किया जाता है एंड जो इनहेबिटेंट्स होते हैं वहाँ के उनकी ट्रेडिशनल लाइफ स्टाइल को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाता है और इसके साथ ही domesticated plant, animal and genetic resource इन सबको प्रिजर्व किया जाता है। और इसके साथ ही जो सस्टेनेबिलिटी है वो भी यहाँ पे गोल होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं wild animal, wild land and natural vegetation and all the above. तो ऑल the above आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि सस्टेनेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो wild land and natural vegetation है ये भी इसी के अंडर आएंगी। अगला क्वेश्चन है कि atomic energy is obtained by using, तो पूछा है copper, uranium, neither A nor B, both A and B. तो कॉपर तो आपने नहीं सुना होगा कभी, यूरेनियम है, इससे एटॉमिक एनर्जी को ऑब्टेन किया जाता है। फिर अगला है the fission material for atomic explosion is, तो फिजन वाली जो रिएक्शन है उनके लिए पूछा है।
तो फिजन जो है, न्यूक्लियर फिजन, ये नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया होती है और यूरेनियम एंड प्लूटो प्लूटोनियम को इसमें यूज़ किया जाता है। तो ये आपने बेसिक जो साइंस है उसमें पढ़ा होगा। तो नाइन टेंथ में ये आपके सिलेबस में होता है। तो यहाँ पे ए एंड बी जो है वो दोनों ही आंसर हो जाएँगे, यानी डी है ए एंड बी ये राइट होगा। और जो फ्यूजन रिएक्शन होती है वो होती है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। तो जो हाइड्रोजन बॉम्ब बनाने की जो प्रोसेस होती है वो फ्यूजन के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the area reserved for the welfare of wild life is called. तो पूछा है national park, botanical garden, sanctuary and zoological park. तो वाइल्ड लाइफ के लिए पूछा है यहाँ पे, नेशनल पार्क आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है the death of the last individual of a species is called. तो एक्सटिंक्शन कहा जाता है जब विलुप्त हो जाती है कोई प्रजाति, तो ए आंसर होगा। नेक्स्ट है which is a fossil fuel, natural gas, coal, petrol, all the above. तो तीनों ही आंसर होंगे, तीनों ही फॉसिल फ्यूल्स हैं। अगला क्वेश्चन है कि biogas generation is mainly based on the principle of, तो fermentation, composting, gasification and landfills. तो ये जो प्रोसेस होती है बायोगैस जनरेशन की, ये फर्मेंटेशन पे बेस्ड होती है। ए आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि red data book provides a list of, तो रेड डेटा बुक में यहाँ पे rare species, endangered, endemic species सबकी लिस्ट होती है। तो इसके बारे में डिटेल मैंने आपको अवेलेबल करवा दी है। डी जो है वो आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि C O two content is highest in well manured soil, well aggregated soil, unmanured soil and barren soil. तो जो वेल मैन्योर्ड सॉइल होती है इसमें सी ओ टू कंटेंट है वो हाईएस्ट मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि who coined the term chronobiology. तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा फ्रेंज हेलबर्ग। इन्होंने क्रोनोबायोलॉजी जो टर्म है उसको ईजाद किया था और इनको फादर ऑफ अमेरिकन क्रोनोबायोलॉजी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the meaning of chronobiology. तो क्रोनोलॉजी जो होता है उसका मीनिंग आप सब जानते हैं, तो बायोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में यही मीन है इसका कि the study of the effect of time on living system. तो क्रोनो जो वर्ड है वो टाइम से रिलेटेड ही है, ये आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है कि energy flow in an ecosystem is तो जो एनर्जी फ्लो होता है किसी इकोसिस्टम में वो एक ही डायरेक्शन में होता है, यानी energy flow through an ecosystem in only one direction. तो वन जो है वो यहाँ पे यूनी डायरेक्शनल दिया गया है, इसका मीन होता है वन डायरेक्शन, बी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the major type of flora and fauna found in aquatic ecosystem are determined primarily by. तो जो फ्लोरा एंड फोना जो कि एक्वेटिक इकोसिस्टम यानी वाटर में मिलते हैं तो वो डिटरमाइन किए जाते हैं प्राइमरली बाई। तो ऑप्शन है light, temperature, soil and all the above. तो मेजरली जो लाइट है उसका इफ़ेक्ट पड़ता है यहाँ पे, और इस पे भी काफ़ी हद तक डिपेंड करता है कि वाटर है वो कितना सलाइन है। तो सलाइन है वो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया गया, तो ए जो है वो आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि the most abundant alkaline component of the atmosphere is. तो जो नाइट्रोजन है यहाँ पे कीवर्ड है वो अबंडेंट है, मोस्ट अबंडेंट, और एटमॉस्फेयर का पूछा है कि कौन सा कंपोनेंट क्षारीय प्रकृति को शो करता है, तो नाइट्रोजन है ये सबसे ज़्यादा मिलता है, तो इस वजह से बी जो है वो आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि oceans cover about of the earth surface. तो ये क्वेश्चन है, ये कॉमन सेंस से भी आप कर सकते हैं। ऑप्शन यहाँ पे ten, fifty, thirty, seventy percent दिया गया है, तो आप सबको पता है यहाँ पे सेवेंटी परसेंट जो है वो आंसर होगा, क्योंकि ओशियंस हैं वो यहाँ पे हमारे बहुत ज़्यादा जो एरिया है वो कवर करते हैं। तो इस तरीके से हमने फिफ्टी क्वेश्चन है वो सॉल्व किए हैं FOREST ECOLOGY के, और बाकी के जो क्वेश्चन है वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। सो आई होप इससे आपको थोड़ी हेल्प होगी। Thank you so much, have a nice day.